Hello everyone, welcome to GATE Academy. आज जो हम लोग टॉपिक देखने वाले हैं Transportation Engineering में, that is extra widening. ठीक है, तो Extra Widening पहले हम लोग समझते हैं कि क्या होता है Extra Widening और क्यों प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है, तो Extra Widening मैं बोल रहा हूं कि मैं जब भी किसी भी एक हॉरिजॉन्टल कर्व पे मूव कर रहा हूं, जब भी मैं किसी भी एक व्हीकल में बैठ के हॉरिजॉन्टल कर्व पे मूव कर रहा हूं, तो वो व्हीकल कभी भी उसका फ्रंट टायर जो है, फ्रंट एक्सेल है और जो रियर एक्सेल है, वो क्या पाथ फॉलो कर रहे, क्या उनको ज्यादा स्पेस चाहिए मूव करने के लिए, ये सब कुछ जो एक्स्ट्रा विड्थ आपने प्रोवाइड करी है, जो नॉर्मल लेन है उससे जो एक्स्ट्रा विड्थ आपने प्रोवाइड करी है, उसी को मैं Extra Widening बोल रहा हूं। ठीक है, अगर मैं Extra Widening के एस्पेक्ट्स बताऊं कि हम लोग एक्स्ट्रा जो विड्थ प्रोवाइड करेंगे वो किस एस्पेक्ट पे डिपेंडेंट है, तो पहला बोलता हूं, पहला एस्पेक्ट जिस पे डिपेंडेंट है मेरा extra widening, that is off tracking. इस ऑफ ट्रैकिंग पे डिपेंडेंट है मेरा, ऑफ ट्रैकिंग पे डिपेंडेंट है, ऑफ ट्रैकिंग एस्पेक्ट हो गया एक तो, और दूसरा डिपेंड है साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स पे। साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स पे डिपेंडेंट है मेरा extra widening. First is dependent on off tracking and second one is dependent on psychological aspects. ठीक है, अब ऑफ ट्रैकिंग से क्या बोलने का मतलब है मेरा, तो समझिए, यहाँ पे मैं डायग्राम से आपको बना के दिखाता हूँ, एक फिगर बना के दिखाता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैं यहाँ पे बनाते हैं हम लोग फिगर। तो बोल रहा है, ये देखिए यहाँ पे, ये आपका कोई भी एक हॉरिजॉन्टल कर्व है, ये कोई भी आपका एक हॉरिजॉन्टल कर्व है जिस पे आपका व्हीकल मूव हो रहा है। ठीक है, ये है आपका हॉरिजॉन्टल कर्व। अभी आपने बोला कि जो भी आपका व्हीकल जा रहा है, ये आपका उसका फ्रंट एक्सेल, ये रहा उसका फ्रंट एक्सेल, ठीक है, ये उसका फ्रंट एक्सेल है और ये आपको दिख रहा है ये उसका रियर एक्सेल है, जो कि एक रिजिड बेस से कनेक्टेड है, ये रिजिड एक्सेल से कनेक्टेड है। ठीक है, अभी अगर देखोगे आप, जो अगर मैं ट्रेजेक्टरी ट्रांसवर्स बताऊं तो ऐसा कुछ दिख रहा होगा। ये जो है हमारा जो front inner axle inner tyre है, फ्रंट एक्सेल का इनर टायर है, वो इस कर्व पे मूव हो रहा होगा, ये जो आपको रेड कर्व दिख रहा है। ठीक है, सिमिलरली आपका जो रियर एक्सेल है उसका जो आउटर टायर है वो इस ट्रेजेक्टरी पे मूव कर रहा होगा। देखो जरा, ठीक है, ऐसा कुछ देखने को मिल रहा होगा हम लोगों को, ठीक है। तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन ये राइज होता है कि सर मेरे को ये बताइए कि अगर देखो बहुत सारे स्टूडेंट को ये कंफ्यूजन होगा कि मेरा ऑफ ट्रैकिंग सिर्फ तभी होगा जब मेरा व्हीकल अपनी डिजाइन स्पीड से ज्यादा से मूव करेगा, डिजाइन स्पीड से ज्यादा से मूव करेगा। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मेरा व्हीकल जब डिजाइन स्पीड से कम भी मूव करेगा तब भी वो ऑफ ट्रैक हो सकता है। तो ठीक है, तो पहला चीज जो आपको इंटरव्यू में जनरली पूछा जाता है कि स्लो मूविंग व्हीकल क्या ऑफ ट्रैक नहीं हो सकते? बिल्कुल ऑफ ट्रैक हो सकते हैं। क्या fast moving vehicle off track हो सकते हैं? बिल्कुल ऑफ ट्रैक हो सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज जो मैं आपको बताने वाला हूं वो देखो ये है कि ऑफ ट्रैकिंग का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है। सबसे पहले पूछा जाएगा ऑफ ट्रैकिंग का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है, ठीक है। किसी भी वीडियो आपने इतना सारा यूट्यूब में वीडियो देख लीजिए, आपको बिल्कुल समझ में नहीं आने वाला है कि एग्जैक्टली ऑफ ट्रैकिंग होता क्या है, ठीक है। आपको बहुत सारी चीजें बता दी जाएगी बट एग्जैक्ट कोई नहीं बताएगा। तो मैं बता रहा हूं आप लोगों को ऑफ ट्रैकिंग का वीडियो, ऑफ ट्रैकिंग का एग्जैक्ट मीनिंग बोलता है आप लोगों को कि ऑफ ट्रैकिंग होता है जब भी आपका रियर एक्सेल, जो भी ये रियर एक्सेल है और फ्रंट एक्सेल है, सेम पाथ को अगर नहीं फॉलो कर रहे हैं तो उसको मैं बोलता हूं ऑफ ट्रैकिंग, ठीक है, उसको मैं बोलता हूं ऑफ ट्रैकिंग, ठीक है। अभी आपको देखने को मिलेगा यहां पे देखो रियर एक्सेल ये है, जो मेरा पीछे वाला है उसको मैं रियर एक्सेल बोल रहा हूं, जो फ्रंट वाला है उसको मैं फ्रंट एक्सेल बोल रहा हूं। तो इसके हिसाब से मैं निकाल के देखता हूं कि मेरा जो ऑफ ट्रैकिंग एस्पेक्ट है, ऑफ ट्रैकिंग एस्पेक्ट है उसके कारण क्या वैल्यू आ रहा है वाइडनिंग का, ठीक है। ऑफ ट्रैकिंग एस्पेक्ट के कारण क्या वैल्यू आ रहा है वाइडनिंग का, ठीक है। तो मैं इसको एक डायग्राम बनाता हूं, इसको पूरा बनाता हूं थोड़ा सा। तो देखिए जरा यहां तक मैंने बोला ये समझिए इसका सेंटर, जिसको बोला ये कितने डिस्टेंस पे, R1 distance पे। मैंने बोला यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है that is R2, ठीक है। ये जो डिस्टेंस है इसको मैंने बोला WM, mechanical widening, ठीक है, ठीक है। अभी देखिएगा जरा, आपको ये समझ में आता है, आपको ये समझ में आता है कि मैं बोल देता हूं इसको कुछ नाम रख देते हैं, ये लेंथ ऑफ व्हील बेस जो रहेगा वो L रहेगा, length of wheel base is L, ये रहा L, ठीक है। अभी मैं बोल रहा हूं कि आपको दिखेगा R2 का स्क्वायर या R2 is equal to R1 minus, sorry R1 is equal to R2 minus WM के बराबर, ठीक है। R1 is R2 minus WM के बराबर, ठीक है। मैं इसको बोल देता हूं ये एक ट्रायंगल है, जैसे मान लीजिए A, O और B का एक ट्रायंगल है ये, ठीक है। तो मैं बोल देता हूं in triangle AOB, AOB triangle की बात कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा OB का square is equal to OA का स्क्वायर प्लस AB का स्क्वायर, ठीक है। तो मैं बोल देता हूं OA का स्क्वायर is equal to OB का स्क्वायर माइनस AB का स्क्वायर। OA कितना वैल्यू है देखो जरा यहाँ पे, OA का वैल्यू बोल रखा है उन्होंने R2 का square, sorry OB is R1 का square is equal to R2 का स्क्वायर माइनस L का स्क्वायर। R2 का वैल्यू बता दो उन लोगों को, तो ये हो जाएगा R1 का square is equal to R2 का स्क्वायर माइनस L का स्क्वायर, ठीक है। यहां तक देखा हमने, तो हम लोगों को पता है ये जो A है वैल्यू, ये यहां लिखिए, यहां तक के लिए बता रहा हूं ट्रायंगल AOB के लिए, ठीक है। अभी मैं बोल रहा हूं R1 की बात कर रहा हूं मैं, तो R1 की वैल्यू मैंने क्या बताई, R1 is equal to R2 minus WM बताया। तो R1 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा R2 minus WM का whole square is equal to R2 का स्क्वायर माइनस L का स्क्वायर, ठीक है। तो इसको मैं जब ओपन कर दूंगा तो ये हो जाएगा R2 का स्क्वायर प्लस WM का square minus 2R2 WM is equal to R2 का स्क्वायर माइनस L का स्क्वायर, ठीक है। यहां तक देखा अगर हम लोगों ने, तो R2 से R2 cancel हो जाएगा मेरा, तो जो फाइनल वैल्यू बचेगा वो बचेगा WM square minus 2R2 WM के बराबर is equal to minus of L square, ठीक है। यहां से मैं क्या करता हूं, मेरे लिए मैकेनिकल वाइडनिंग पता करना है मेरे को, तो मैं क्या करता हूं अपना WM को कॉमन ले लेता हूं। तो मैंने बोला WM is equal to, sorry WM अंदर आ जाएगा WM minus 2R2, ठीक, is equal to minus L square. आप क्या करो, माइनस को मल्टीप्लाई कर दो पूरी इक्वेशन में, तो आपको जो देखने को मिलेगा नेक्स्ट, वो देखने को मिलेगा WM अंदर 2R2 minus WM is equal to L square. जब आपने ये किया तो आपको ये समझ में आ रहा है, देखो जरा यहाँ पे R2 2R2 minus WM, आप देख रहे हो R2 is very very greater than WM, R2 is very very greater than WM, therefore 2R2 is very much greater than WM। तो हम लोग इसको किसके बराबर अप्रोक्सीमेटली कंसिडर कर लेते हैं, मैं यहाँ लिख देता हूँ कि 2R2 is very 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 greater than WM, therefore 2R2 minus WM को हम लोग अप्रोक्सीमेटली किसके बराबर कंसिडर कर रहे हैं, 2R2 के बराबर ही कंसिडर कर रहे हैं। तो ये जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी WM is equal to L square divided by 2R2 के बराबर, ठीक है। ठीक है, 2R2 बोल दूं या रेडियस ऑफ कर्व बोल दूं। अब देखो जरा यहाँ पे मैकेनिकल वाइडनिंग उन्होंने बोल दिया, क्या बोला है, किसके बराबर, L square by 2R के बराबर। यही आपका ऑफ ट्रैकिंग बता रहा होगा कि कितना आपका ये जो व्हील है ये कितना ऑफ ट्रैक कर जाएगा। अब जरा समझना, मैंने आपको बोला था स्लो मूविंग और फास्ट मूविंग के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, व्हीकल्स के बारे में।
तो देखो जरा ध्यान से देखना, जब मैं बोल रहा हूं कि जब मेरा स्लो मूविंग व्हीकल होगा, ठीक है, स्लो मूविंग व्हीकल है, तो मेरा ये व्हीकल जब इस पे ट्रांसवर्स स्किडिंग कम लगेगी या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कम लगेगा तो ये हमेशा अंदर की साइड ही रहेगा। अगर मैं बोल रहा हूं इस पे अंदर की साइड, बाहर की साइड कोई फोर्स नहीं लग रहा है, तो ये मेरा, अगर मैं बोल रहा हूं फ्रंट एक्सेल का इनर व्हील अगर इधर है, फ्रंट एक्सेल का इनर व्हील अगर मेरी रोड के इनर एज पे है, तो ये जो मेरा रियर एक्सेल का इनर व्हील होगा वो कहां होगा, हमेशा शोल्डर पे होगा, क्योंकि रिजिडिटी के कारण, हमेशा व्हील बेस की रिजिडिटी के कारण मेरा जो रियर व्हील है वो शॉर्टेस्ट पाथ फॉलो करना चाहता है, वो शॉर्टेस्ट पाथ फॉलो करना चाहता है, और उस शॉर्टेस्ट पाथ फॉलो करने के चक्कर में मेरा जो ये रियर व्हील है वो कहां रहेगा, शोल्डर पे रहेगा। ठीक है, ये तो हो गई बात किसके लिए, स्लो मूविंग व्हीकल बोल दूं या आपका व्हीकल डिजाइन स्पीड से ट्रैवल कर रहा है या डिजाइन स्पीड से कम ट्रैवल कर रहा है। अगर मैं बोल देता हूं आपका व्हीकल, क्योंकि आपने डिजाइन स्पीड के लिए तो बनाया ही था इसको, ठीक है, अगर मैं बोल रहा हूं कि अगर आपका व्हीकल डिजाइन स्पीड से थोड़ा ज्यादा से ट्रैवल कर रहा है, ठीक है, क्योंकि उसके लिए तो आपने अपने हॉरिजॉन्टल कर्व को डिजाइन नहीं किया है, तो जब भी आपकी थोड़ी सी भी डिजाइन स्पीड से ज्यादा से आपका अगर व्हीकल ट्रैवल कर रहा है तो ये व्हीकल जो है, ये देखिएगा आप, ये क्या हो जाएगा, ट्रांसवर्स स्किडिंग होगी इसमें। तो अब मैं क्या कर रहा हूं, ट्रांसवर्स स्किडिंग को रोकने के लिए अगर मैं इस गाड़ी को चला रहा हूं तो मैं जनरली अपना जो फ्रंट एक्सेल है उसका जो आउटर व्हील है उसको ज्यादा से ज्यादा टर्न पे ले जाने की कोशिश करूंगा, ताकि ये मैकेनिकल वाइडनिंग बढ़ जाए, आपका गैप आपको ज्यादा मिले, ताकि जब भी ट्रांसवर्स स्किडिंग हो तो आप अपने लेन से बाहर ना चले जाओ, इसलिए किया ये मैंने, ठीक है। तो आप एकदम कॉर्नर से टर्न लेने का ट्राई करेंगे, ठीक है, पहली बात तो ये। दूसरी बात, ये कॉर्नर से टर्न लेने का और क्या मतलब है, इस कॉर्नर से टर्न लेने का ये मतलब है, अगर आप हॉरिजॉन्टल कर्व में मूव हो रहे हो तो आपका जो साइट डिस्टेंस है वो बढ़ जाता है, है ना, आपका जो लाइन ऑफ साइट है वो ज्यादा दिखता है आपको, आपको दूर से आने वाले व्हीकल जनरली जल्दी दिखते हैं, इसीलिए आप कॉर्नर से कॉर्नर से ज्यादा टर्न होना चाहते हो। तीसरा, क्यों ये कॉर्नर से टर्न लिया है, वो इसलिए क्योंकि अगर आप साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट की बात करोगे, है ना, हमारा साइकोलॉजिकल टेंडेंसी होता है कि जब भी हम स्ट्रेट रोड पे चलते हैं तो जितनी पास से हम लोग गाड़ी निकाल लेते हैं उसके कंपैरिजन में जब भी हम हॉरिजॉन्टल कर्व पे मूव होते हैं हम लोग ज्यादा गैप रखते हैं, क्लियरेंस डिस्टेंस ज्यादा रखते हैं एक दो व्हीकल के बीच में, है ना, ये साइकोलॉजिकल टेंडेंसी है जिसके कारण हम लोग कॉर्नर से मूव करने ट्राई करते हैं, ठीक है। तो ये तो देखा आप लोगों ने, Extra Widening देखा, मैकेनिकल वाइडनिंग जो आया है वो कितना आया है, L²/2R। अगर मैं साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट की बात करूंगा, ये आ गया है सिंगल आपका ऑफ ट्रैकिंग एस्पेक्ट की वजह से। सेकंड जो मैं बात करूंगा वो बात करूंगा साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट के ऊपर बात करूंगा। साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट में जो बात कर रहा हूं मैं, देखिए जो ऑफ ट्रैकिंग है वो होता है, फॉर्मूला होता है V by 9.5 root R, और यहाँ पे जो वेलोसिटी है वो kmph में दी हुई है और यहाँ पे जो रेडियस है वो मीटर में दिया हुआ है, ठीक है। और ये जो फॉर्मूला है वो एक एम्पिरिकल फॉर्मूला है, एम्पिरिकल फॉर्मूला है, तो इसका मैं डेरिवेशन आप लोगों को नहीं दे सकता। एम्पिरिकल फॉर्मूला है तो एम्पिरिकल फॉर्मूला में आप लोग को यूनिट का थोड़ा सा ध्यान रखना है, जिस जिसमें मैंने बोला है उसी में रखना है। तो देयरफॉर आपसे अगर कंबाइंड पूछेगा, टोटल Extra Widening अगर पूछा जाता है आपसे, टोटल Extra Widening अगर पूछा जाता है, Extra Widening अगर पूछा जाता है तो आप Extra Widening किसके बराबर बोलोगे? आप बोलोगे मैकेनिकल वाइडनिंग बोल सकते हो, mechanical widening plus psychological widening के बराबर, साइकोलॉजिकल वाइडनिंग के बराबर, ठीक है। मैकेनिकल वाइडनिंग देखते हैं। मैकेनिकल वाइडनिंग यही रहा आपका L² by 2R, ठीक है। ये तो अभी जो मैंने बताया है वो सिंगल लेन के लिए बोला है। अगर नंबर ऑफ लेन्स बढ़ाओगे आप तो आपका मैकेनिकल वाइडनिंग हो जाएगा WM is equal to NL square by 2R। यहाँ पे L क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? L आपका रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे लेंथ ऑफ व्हील बेस को, L square, ठीक है। यहाँ पे L क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ये लेंथ ऑफ व्हील बेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, जो गाड़ी का व्हील बेस रिप्रेजेंट हो रहा है, ठीक है। R क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? R आपका रेडियस ऑफ कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है, और N क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? N आपका रिप्रेजेंट कर रहा है नंबर ऑफ लेन्स को, ठीक है। तो आपने देखा नंबर ऑफ लेन्स, तो यहाँ पे हो जाएगा mechanical widening that is N L square by 2R plus psychological widening that is V by 9.5 root R, ठीक है। तो आप यहां से निकाल सकते हो अपना Extra Widening आपने कितना प्रोवाइड किया है। तो आपको समझ में आया कि Extra Widening कैसे प्रोवाइड करते हैं, क्या क्या रीजंस है Extra Widening प्रोवाइड करने के, ठीक है। अगर मैं आपको कर्व, एक और इसके लिए छोटा सा एस्पेक्ट और बताऊं मैं आपको कि अगर मैं आपको कर्व पे बात कराता हूं, ठीक है, देखो जरा, अगर आपका बोलते हैं IRC के अकॉर्डिंग बोला जाता है कि अगर आपका कर्व का रेडियस 300 मीटर से ज्यादा है, अगर जो भी रेडियस आप कर्व पे प्रोवाइड कर रहे हो वो अगर 300 मीटर से ज्यादा है तो आपको कोई जरूरत नहीं है आपका Extra Widening प्रोवाइड करने की, ठीक है। लेकिन अगर आपका कर्व का रेडियस, अगर आपके कर्व का रेडियस 50 मीटर से लेके 300 मीटर के बीच में लाई करता है तो हम लोगों को Extra Widening जो भी आपने निकाला होगा, WE बोल रहा हूं मैं इसको, अगर मैंने बोला, अगर मैं इसको WE बोल रहा हूं Extra Widening को, तो वो कैसे प्रोवाइड करना है, ठीक है। आपके लिए कुछ कुछ भी डेटा दिया रहेगा उससे आप Extra Widening निकालोगे। मैं सिर्फ दिखा रहा हूं कि कर्व पे कैसे प्रोवाइड करना है। तो केस वन तो मेरा बोला, केस वन मेरा बोला कि if radius radius of curve is greater than 300 metre, तो बोलते हैं therefore no extra widening, no extra widening is required, ठीक है। मेरा केस टू बोलता है, केस टू बोलता है if are lies between, कहां से कहां के बीच में लाई कर रहा है, 50 से लेके 300 मीटर के बीच में लाई कर रहा है, ठीक है, 50 से लेके 300 मीटर के बीच में लाई कर रहा है। तो देखिए कैसे प्रोवाइड करोगे, तो आपको क्या करना है, ये आपका स्ट्रेट रोड है, ये आपका ट्रांजिशन कर्व है और ये आपका सर्कुलर कर्व है। उसके बाद फिर ट्रांजिशन कर्व और फिर सर्कुलर कर्व। मैं आपको ट्रांजिशन कर्व बहुत अच्छे से डीप में स्टडी करने वाले हैं हम लोग ट्रांजिशन कर्व, तो वरी मत करो नाम सुन के। ये आपका straight road, transition curve, circular curve और वापस से पूरा सेम सिनेरियो। तो ये आप लोगों को कर्व दिख रहा है जिस पे आप मूव कर रहे होंगे। तो अगर आपको WE आपका बोल रहा है Extra Widening आया है, तो आप कितना प्रोवाइड करोगे, तो देखेंगे यहाँ पे जैसे मैंने बोला यहां से यहां तक जो कर्व रिप्रेजेंट कर रहा है वो कौन सा कर्व रिप्रेजेंट कर रहा है, ये स्ट्रेट कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है, स्ट्रेट कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये रहा स्ट्रेट पाथ। यहां से यहां तक मैंने बोल दिया ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ट्रांजिशन कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है, ट्रांजिशन कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है। और यहां पर भी ये ट्रांजिशन कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। और यहां पे ये सर्कुलर कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है, सर्कुलर कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो आपका जब भी आपका रेडियस लाई करेगा कहां से कहां तक, तो 50 से 300 के बीच में, तो आपको कैसे प्रोवाइड करना है, आपका जो भी ट्रांजिशन, जो भी विड्थ आया है उसको आपको यहां से लेना है जहां से आपका ट्रांजिशन कर्व स्टार्ट हुआ है, यहां तक आते आते ये जो विड्थ हो जाना चाहिए आपकी सर्कुलर कर्व पे जो आपने प्रोवाइड करना है, that is WE/2। जो भी आप प्रोवाइड करोगे, कितनी प्रोवाइड करोगे, जो भी आपकी Extra Widening आई है कैलकुलेशन से उसका हाफ प्रोवाइड करोगे अपर साइड में सर्कुलर कर्व के, ठीक है। ये WE/2 constant यहाँ पे चलती रहेगी, चलती रहेगी, कहाँ तक चलेगी, जैसे ही ट्रांजिशन कर्व वापस आएगा वहां तक WE/2 चलेगी और उसके बाद धीरे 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 ये फिनिश हो जाएगी जब तक आप स्ट्रेट कर्व पे आओगे। सिमिलरली सेम सिनेरियो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा ट्रांजिशन कर्व पे, यहाँ पे ये रहा WE/2 तक, ठीक है। ये रहा आपका कहाँ से कहाँ तक, ये रहा WE/2 तक, ये हुआ सेम WE/2 तक आपको प्रोवाइड करनी है और ट्रांजिशन करवाने के बाद धीरे से उसको फिनिश कर देनी है, ठीक है। ऐसा कुछ सिनेरियो आप जब प्रोवाइड करोगे, आपके सर्कुलर कर्व पे आप प्रोवाइड करोगे तो Extra Widening ऐसे प्रोवाइड करनी है, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलता हूं, अगर केस थर्ड की बात करता हूं, थर्ड केस की बात करता हूं, देखो जरा थर्ड केस मेरा बोलता है अगर आपका रेडियस, केस 3 बोलता है if R is greater than 300 metre, अगर आपका radius of curvature 300, sorry, if R is less than 50 metre, अगर आपका रेडियस कहां से लाई कर रहा है, 50 मीटर से कम है आपका केस का रेडियस बोल रहा है अगर आपके सर्कुलर कर्व का, तो आप कैसे प्रोवाइड करोगे? तो देखो जरा यहाँ पे आपका सर्कुलर कर्व दिखा देते हैं हम लोग। ये रहा वो सर्कुलर कर्व जिस पे आप मूव कर रहे होंगे, ठीक है, ये रहा वो सर्कुलर कर्व जिस पे आप मूव कर रहे होंगे। तो मैंने बोला आपका <clears throat> सबसे पहले ये स्ट्रेट कर्व होगा कुछ दूरी तक, ठीक है, स्ट्रेट कर्व होगा। उसके बाद फिर मैंने बोला ये ट्रांजिशन कर्व होगा, ट्रांजिशन कर्व। उसके बाद यहां से फिर सर्कुलर कर्व होगा, उसके बाद फिर से ट्रांजिशन कर्व होगा, और उसके बाद फिर से आपका स्ट्रेट कर्व होगा, ठीक है। अभी देखो जरा यहाँ पे, तो आपका जो भी Extra Widening आया है, WE आया है, जो भी कैलकुलेशन है, उसको कहां प्रोवाइड करना है, तो आप खुद गैस करिए। जब भी आप सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पे बात कर रहे हैं, ठीक है, जब भी आप डिजाइन स्पीड से ज्यादा से चल रहे हैं, तो आप क्या करते हैं, आपको पता है कि आपको बाहर की साइड सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगने वाला है। आपको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहां लगने वाला है, आउटर एज की तरफ लगने वाला है। मतलब आपकी व्हीकल को जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है वो बाहर की साइड ले जाने वाला है, लेन से आउटर एज की साइड। तो आप कोशिश करते हैं हमेशा इनर एज की साइड पुश करने को, तो आप इनर एज की साइड, क्योंकि आप नहीं चाहोगे आप कॉर्नर पे रहोगे, आपको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर ले जाना जाएगा, तो बाहर जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। तो आप चाहोगे कि जितना भी मैं Extra Widening प्रोवाइड करूं वो अंदर की साइड प्रोवाइड करूं, ताकि मैं ज्यादा से ज्यादा अपने व्हीकल को अंदर की साइड रख पाऊं। तो देखोगे जरा यहां पे, जब हमारा रेडियस ऑफ कर्वेचर छोटा होगा तो हम जितना भी कर्व प्रोवाइड करेंगे, हम लोग Extra Widening जो भी प्रोवाइड करेंगे वो कहां प्रोवाइड करेंगे, पूरा का पूरा इनर एज की साइड प्रोवाइड करेंगे। तो देखो ट्रांजिशन कर्व से स्टार्ट होगा, ट्रांजिशन कर्व से स्टार्ट होगा, यहां तक आते आते सर्कुलर कर्व आपको Extra Widening WE provide करना है, फिर ये WE constant यहां तक चलेगा और फिर वापस ट्रांजिशन कर्व तक आते आते ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसा कुछ आप लोगों को प्रोवाइड करना है अपना Extra Widening, कहां से कहां तक, ये सर्कुलर कर्व के लिए WE तक आप लोगों को प्रोवाइड करना है, ठीक है। ये तो मेरे को समझ में आ गया। अच्छा, मैं एक बेसिक चीज आप लोगों को बताना चाहता हूं। अगर आपसे कोई पूछता है कि भाई स्ट्रेट रोड का मेरे को रेडियस ऑफ कर्वेचर बताओ, तो ठीक है, आप लोगों को समझ में आता है कि अगर मैं स्ट्रेट रोड की बात कर रहा हूं, देखो जरा यहां पे ये स्ट्रेट रोड की बात कर रहा हूं, इसका मतलब इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में रेडियस ऑफ कर्वेचर निकालने को बोल रहा है, और मेरे को पता है कि ये दोनों कर्वेचर इंफिनिटी पे लाई कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि इनको कैसे कंसिडर करूंगा मैं, अगर मेरे को जैसे सर्कुलर कर्व की बात कर रहा है, ये रहा वो सर्कुलर कर्व, ठीक है, तो इस पॉइंट से यहां का और इस पॉइंट से यहां का आर निकाल सकता हूं मैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर। अब इसको धीरे धीरे बढ़ाते जाऊंगा तो आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा, और स्ट्रेट रोड पे बात करूंगा तो r is equal to infinity हो जाएगा। सिमिलरली मैंने ऐसे ही बताया आपको, ये इसलिए डिस्कस किया क्योंकि जैसे जैसे आप रेडियस कम करते जाओगे, रेडियस ऑफ कर्वेचर कम करते जाओगे, मतलब आप बहुत स्टीप कर्व लेने लग जाओगे और बहुत स्टीप कर्व लेने लग जाओगे, इसका मतलब आर का वैल्यू कम हो रहा होगा, और अगर आर का वैल्यू कम हो रहा होगा इसका मतलब आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बढ़ रहा होगा। क्यों? क्योंकि अगर आप सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की बात करोगे, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की बात करोगे तो वो क्या होता है, mv² by r होता है। आप अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से भी चलते रहो लेकिन कम रेडियस में घूमने लग जाओगे, r का वैल्यू कम हो जाएगा तो आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बढ़ जाएगा, और अगर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बढ़ रहा है मतलब आपके व्हीकल का बाहर जाने का, ऑफ ट्रैकिंग का टेंडेंसी बढ़ते जाएगा। इसीलिए हम लोग जो भी Extra Widening प्रोवाइड करिए वो इनर लेन की साइड प्रोवाइड करिए। ठीक है, thank you so much.